अल्या भट की अगले फिल्म का title हुआ अनौंस या श्राज की इसफाई उनिवर्स की अगले फिल्म की अनौंसमेंट इस्पाई उनिवर्स के अल्फा गिल्स बनेंगी आल्या भट और शर्वरी हभी रन्बीर कपूर के बाद आल्या भट बनेंगी अब अल्फा फीमेल जिसका जोरदार एलान आज हो गया है या श्राल फेल्म्स अपने इस्पाई उनिवर्स को और भी बड़ा कर रहा है अब तक उनके बैनर तले वार से लेकर टाइगर और प्रठान जैसी कई फिल्में बन चुकी हैं जिसमें शार उकान से लेकर सल्मान खान और रितिक रोशन जैसे स्टार से दंदार एक्शन करते हुए दिखाई दिये थे आलिया भर्ट अदित्य चोपड़ा की वायरेफ स्पाई उनिवर्स की पहली फीमेल लीड फिल्म एक्ट्रस हैं उनके साथ इस फिल्म में इंडॉस्ट्री की उभरती हुए स्टार और वायरेफ की होमो ग्रोन टालेंटे शर्वरी भी शामिल होंगे अब मेकर्स ने उनके फिल्म के टाइटल पर से परदा उठाते हुए एक अनॉंस्मेंट वीडियो शियर किया है जिसके बाद फैन्स सूपर लेवल पर एक्साइटेड हो गया है जी हाँ इसपाई उनिवर्स के माई बाप यानिकी अश्राज फैल्मस ने फैल्म के टाइटल के साथ पहला वीडियो भी रिवील कर दिया इस वीडियो के बैक्ग्राउंड में आल्या भट की आवाज सुनाई दे रही है अल्फा का पहला वीडियो आते ही सोचल मीडिया पर काफी वाइरल हो गया है फैल्म में आल्या भट और शर्वरी वाग देश के दुश्मनों से भेड़ती नसर आएंगे बिताओ दें कि उनकी आने वाली इस फैल्म के टाइटल है अल्फा जिसका मतलब होता है सुप्रीम इस पाइ यूनिवर्स मुवी टाइटल अनॉंस्मेंट विडियो में आल्या भट कहती है ग्रेक अल्फा बीट का सबसे पहला अक्षर और हमारे प्रोग्राम का मोटो सबसे पहले सबसे तेज सबसे वीर ध्यान से देखो तो हर शहर में एक जंगल है और जंगल में हमेशा राज करेगा अल्फा इस चोटे से वीडियो में मेकर्स ने ये भी बताया कि इस फैल्म के शूटिंग शुरू हो चुकी है कुल मिलाकर अब रनबीर के अल्फा मेल वाले करदार को देखने के बाद आल्या के अल्फा फीमेल वाले करदार को यानि कि उनके दंदार करदार को देखने के लिए पबलिक तो सूपर रेवल पर एकसाइटेड हो गई है भोकाल कारप रही है ऐसे मैं आप देखने वाले बात होगी कि आने वाले दिनों में फिल्म से आलिया के लुप का खुलासा कब तक किया जाता है वहला आप बुताओए आलिया भट को अल्फा फीमेल के रूप में देखने के लिए आप कितनी सौरा एक्साइटर है बॉलीवोड की लेटेस्ट न्यूस, गॉसिप, फिल्म रिव्यूस, सौंग रिव्यूस के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चानल क्रेजी फॉर बॉलीवोड को और येस, डोंट फोगेट तो प्रेस्ट बेल आइकन ताकि हमारे चानल पे आई कोई भी नई इंफॉर्मेशन आप बिल्कुल भी मिसना कर पाएं